हेलो दोस्तों, एपिसोड शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बात बता देना चाहता हूँ। असल में देखिए, दिन के पाँच छः वीडियो डालता हूँ ना, इसीलिए आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाता है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग प्लेलिस्ट से जाकर ही देखिए, क्योंकि प्लेलिस्ट से अगर आप देखिएगा तो आपको सीक्वेंस वाइज भी मिल जाएगा, क्योंकि बहुत लोगों के पास नोटिफिकेशन भी नहीं जाता है, जैसा कि मैंने देखा है। तो अगर कभी भी आपको ऐसा लगे कि आज क्या हुआ, दिन भर में वीडियो एक भी नहीं डाला है, सीधे रात में डाल रहा है, क्या हो गया, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर एक बार देख ले, क्योंकि बहुत लोगों के पास नोटिफिकेशन ही नहीं जाता है। समझ गया? तो ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो गाइस, आप सभी लोग का स्वागत है मेरे चैनल Animeexplains पर। जैसे कि पिछले बार आपने देखा था, हमारा हीरो जैसे दुश्मनों को मारते जा रहा होता है, नए नए और ताकतवर दुश्मन उसके सामने आते जा रहे थे, लेकिन ये वाला अभी तक सबसे ताकतवर दुश्मन होता है। चैन की हालत ऐसे ही पहले से खराब थी और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल था। तो क्या आज हमारे चैन का भी ब्लड इस ब्लड में मिलने वाला है, या फिर आज डार्क सेज उसे बचा लेंगे? तो चलिए देखते हैं। डार्क सेज आ जाते हैं। ये डीमन डार्क सेज को जानता था और कह रहा था कि मैं तुम्हें आज हम दोनों के बीच में इंटरफेयर बिल्कुल भी नहीं करने दूंगा, आज मैं तुम दोनों को साथ में ही खत्म कर डालूंगा। लेकिन डार्क सेज बहुत ही ज्यादा पावरफुल रहता है, वो अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और वहां पर होता है एक बहुत बड़ा धमाका, और ये डीमन चाह कर भी उसके हमले को रोक नहीं पाता है। फिर डार्क सेज एक बहुत ही खतरनाक मूव का इस्तेमाल करते हैं जो कि पल भर के अंदर ही इसे खत्म कर डालता है और इसे कहते हैं वन हिट किल। अब आप समझ ही सकते हैं कि डार्क सेज कितना ज्यादा पावरफुल होगा कि एक ही बार में उसने उस डीमन को खत्म कर दिया। डार्क सेज चैन से पूछ रहा होता है कि आखिर तुम कौन हो, मैंने तुम्हें पहले कभी यहाँ पर नहीं देखा है, और तुम, तुम इस जगह पर घुस कैसे गए, तुम यहाँ पर आए हो इसका मतलब तुम नॉर्मल तो बिल्कुल भी नहीं हो। चैन उसे देखकर एकदम हैरान था क्योंकि डार्क सेज ने सिर्फ एक ही हमले में डीमन ट्राइब के एक एक्सपर्ट को खत्म कर दिया, जो कि इसने पहले कभी भी नहीं देखा था। यहाँ की जो सेवेंथ प्रिंस है वो भी डार्क सेज का मुकाबला नहीं कर सकता है, क्योंकि ये अच्छी तरीके से जानता है कि सेवेंथ प्रिंस की पावर क्या है और ये जो इसके सामने है ये कौन है, आखिर इसकी आइडेंटिटी क्या है, क्या मेरे पास अपॉर्चुनिटी है कि मैं वर्ल्ड स्पेस में जाकर छुप सकता हूँ। सेज कह रहा था कि तुम हो कौन और ऐसे बड़बड़ाना बंद करो, मुझे पता है कि तुम कोई सिंपल कल्टीवेटर बिल्कुल भी नहीं हो। चैन कह रहा था कि ये डीमन ट्राइब ये इनोसेंट लोगों को मार रहे थे और मैं, मैं कोई सिंपल कल्टीवेटर बिल्कुल भी नहीं हूँ, जैसा कि तुमने कहा, मैं बस उन लोगों को पनिश करना चाहता था जो वो डिजर्व करते थे। सेज कह रहे होते हैं तुम अभी डीमन ट्राइब के सेक्रीफाइसल अल्टार में हो, इससे ज़्यादा मुझे क्या चाहिए, और वैसे तुमने आर्मर पहना है, तुम इंटरनल डायनेस्टी के लगते हो, क्योंकि अभी वो इंटरनल डायनेस्टी और डीमन ट्राइब दोनों वॉर में हैं, तुम पक्का इंटरनल डायनेस्टी के कोई ताकतवर योद्धा लग रहे हो मुझे। चैन खड़ा होता है लेकिन वो सेज एकदम हवा के झोंके से भी तेज उसके पास से गुजर जाता है। वो देखता है तो अरे ये हवा का झोंका था, वो पीछे कैसे चला गया, और मेरी स्वॉर्ड, मेरा वेपन वो लेकर चला गया। इधर वो पास में ही रहता है और कह रहा था ये एक यूनिक डिवाइन वेपन है, इसके अंदर बहुत सारा क्यूआई है जो कि अगर किसी भी मोटे आर्मर पे लग जाए तो उसे पेनिट्रेट कर सकता है। जब वो स्वॉर्ड पे अपने काबू करने की कोशिश करता है तब वो स्वॉर्ड रेजिस्ट कर रही होती है और वो कहता है वाह ये तो कमाल की बात है, ये अपने विल से, ये अपने विल से चल रही है, मैंने ऐसा पहले कभी भी नहीं देखा। इसका मतलब ये मुझे अपना मास्टर नहीं मानती और ये अपने मास्टर को अच्छे तरीके से पहचानती है, ये कोई ऑर्डिनरी वेपन बिल्कुल भी नहीं है।
ये एंशिएंट स्वॉर्ड है, स्वॉर्ड ऑफ़ हेवन का है। Ancient sword, dark heaven demon bane blade भी आप इसे कह सकते हैं, बहुत सारे नाम है। वो चैन से पूछ रहा था, आखिर तुम हो कौन और ये स्वॉर्ड तुम्हें इतना रिस्पेक्ट क्यों दे रही है, ये तुम्हें अपने मास्टर जैसा क्यों बना रही है? लेकिन वो कुछ भी जवाब नहीं दे रहा होता। ये कहने लगता है, ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अगर तुम मुझे जवाब नहीं देना चाहते हो तो मैं इसके बारे में अपने आप ही पता लगा लूँगा। वो अपने हाथ में एक एनर्जी बॉल बनाता है और जो वहां पर डीमन का स्टैचू था उसके टुकड़े टुकड़े कर डालता है। चेन पूछ रहा होता है, आखिर तुमने डीमन ट्राइब के डीमन के स्टैचू को क्यों तोड़ दिया? उसके अंदर से हमें दिखाया जाता है एक बहुत ही चमकीला सा स्टोन बाहर निकलता है जो कि सेज जाकर ले लेता है और कह रहा था, ये है ग्रेट गॉड डिवोरिंग टेक्निक, सचमुच यही है, इसकी मदद से मैं इस टेक्निक पे पूरी तरीके से हासिल कर पाऊंगा और फिर उसके बाद वो पूरी दुनिया पे राज करेंगा मैं। अब हमें इसके बारे में कुछ बताया जाता है। ये जो डार्क डीमन सेज है, इसने अपना नाम नॉर्थन के डीप सी में बनाया था क्योंकि इसका जो मार्शल आर्ट स्किल है ना वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, इसके टैक्टिक्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और ये दुनिया में एक ईविल की तरह भी माना जाता है कि ये बहुत ज़्यादा बुरा है। जब ये जवान था, यानी करीब यही एडल्ट होने वाला था, तब इसके पूरे फैमिली को मार दिया गया। वो इसलिए क्योंकि इसकी जो फैमिली थी वो ही गॉड डिवोरिंग टेक्निक एक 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 वंशज से दूसरे वंशज में पास किया करती थी, तो लोगों के मन में लालच था, इसीलिए उन्होंने इसके फैमिली मेंबर्स को मार दिया ताकि वो लोग उस गॉड डिवोरिंग टेक्निक को हासिल कर पाए। लेकिन फिर इसने खुद की कड़ी मेहनत की और गॉड डिवोरिंग टेक्निक को हासिल करने का सोचा। उसके बाद वो कुछ और लोगों के साथ मिल गया जिसका नाम है होली स्पिरिट सेज और अंडरवर्ल्ड सेज। इन इन तीनों को ट्रायो कहा जाता है और ये तीनों को मिलाकर बनते हैं divine sage northern deep sea के। ये जो है ये बहुत ही पावरफुल बंदा है, मतलब ये उस लेवल तक पहुंच चुका है जहां पर पहुंचने के लिए लोग सोच भी नहीं पाते हैं और ब्रेक थ्रू करना इतना ज़्यादा मुश्किल होता है कि क्या बोला जाए, लेकिन इसने ब्रेक थ्रू किया है। हालांकि वो जो गॉड डिवोरिंग टेक्निक थी वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थी, इमेजिनेशन के भी बाहर की थी और इतना ज़्यादा इसका कल्टीवेशन नहीं हो पा रहा था कि ये केपेबल हो पाए, लेकिन फिर भी इसे जीनियस कहा जाता है, जीनियस से भी बड़ा जीनियस। और उसी गॉड डिवोरिंग टेक्निक को ढूंढने के लिए ये आया था डीमन ट्राइब में और डीमन ट्राइब में आने के बाद इसकी मुलाकात हो गई हमारे गू चैन से। और अब चलिए इसके आगे की कहानी जानते हैं कि क्या होने वाला है। इधर हम देखते हैं कि चैन उसे चकमा देकर भागने की कोशिश कर रहा था अपने एलिमेंट पपेट बनाकर और सोच रहा था कि मेरे पास अभी मौका है, मैं वॉइड रियलम को ओपन कर सकता हूं और फिर उसे ओपन करने के बाद वहां से भाग जाऊंगा। लेकिन तब तक उसे पता चल चुका होता है। वो अपने एक ही बार में उसके पपेट की धज्जियां उड़ा डालता है, जिसे देखकर ये भी एकदम डर गया होता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है सिर्फ एक ही बार में। लेकिन रुको, आखिर वो कहाँ गया? वो उसे चारों तरफ देखने लगता है लेकिन वो दिखता नहीं। तब वो जब आगे देखता है तो सीधे आगे से वो सेज उसके सामने आता है और फिर लगातार अपनी उंगलियों से उसके चारों तरफ हमला कर रहा होता है। उसके बाद क्या था, ये भी हमला करने की कोशिश करता है लेकिन इसके हाथ से कुछ निकलता ही नहीं है। वो कहता है आखिर ऐसा कैसे हो गया? तब सेज हमें बता रहा होता है कि एक पर्सन की बॉडी में नाइन मेजर क्यूआई वेन्स होते हैं, जो पूरे बॉडी में कल्टीवेशन फैलाते हैं, और इसने इसके वेन्स को सील कर दिया है, इसीलिए अब ये कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो उसने चेन की पावर को ब्लॉक कर दिया होता है तो वो उसे लेके भागने लगता है, लेकिन तभी पीछे से कुछ हमला आता है। वो उस हमले को एक ही बार में तहस नहस कर देता है तो उसका एक पत्थर का टुकड़ा साइड में गिर चुका होता है और वो हमारे चेन को लेकर उड़ चुका होता है दूसरी जगह पर। तब तक वहां पे टेंथ प्रिंस आता है, उसे वो पत्थर का टुकड़ा दिखता है, वो उस टुकड़े को उठाता है, लेकिन वो टुकड़ा अचानक से बहुत ज़्यादा ही चमकने लगता है और फिर जैसे चमकना बंद होता है हमें दिखाया जाता है वो देख रहा होता है कि उसके फादर बैठे हुए हैं और ये सभी लोग झुके हुए हैं, लेकिन जब वो ध्यान से देखता है तो राजगद्दी पर वो बैठा हुआ रहता है और सेवेंथ प्रिंस उसके सामने सर झुकाए हुए था और ये उसे बेइज्जत कर रहा था। तब तक साइड से एक लड़की आ जाती है। वो लड़की उससे कह रही होती है, क्या तुम्हें ये सब चाहिए? क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारी भाई तुम्हारी सेवा करे? वो कहता है हाँ मुझे ये सब चाहिए। तो वो कहती है तब तुम्हें अपने विल को मेरे हवाले करना पड़ेगा। लेकिन ये तब तक होश में आ चुका होता है और तुरंत ही उस पत्थर को लेता है और पटक देता है। कह रहा होता है कि मैं मैं प्रिंस हूँ और मैं इन सब डीमन आइटम्स के जाल में बिल्कुल भी नहीं फंसने वाला हूँ। असल में ये एक आइटम ही होता है जो अगर ये अपना विल दे देता तो इसका खेल तो आज यहीं पे खत्म हो चुका होता, क्योंकि वो उसे पूरी तरीके से चबा जाता। लेकिन फिर देखिए ये उस पत्थर को उठाकर वहां से चला जाता है, छोड़ता नहीं है। और फिर इधर हमें नीचे से दिखाया जाता है कि कोई और बाहर निकल रहा होता है जो कि लावा में बैठा हुआ रहता है, और ये होता है इंटरनल डायनेस्टी का सबसे बड़ा प्रिंस, यानी सबसे बड़ा बेटा। ये भी उसे इकट्ठा करने के लिए आया होता है और ये होता है ब्लड जेड। लगता है ये ब्लड जेड का कहानी बहुत ज्यादा लंबा है क्योंकि हर कोई इसे पाना चाहता है। तब तक वहां पर डीमन क्लैन के कुछ और मेंबर्स आ जाते हैं। वो कह रहे होते हैं किसकी इतनी हिम्मत हो गई जो हमारे क्लैन में आकर हमारे जेड को चुराना चाहता है, चुपचाप वो हमारे हवाले कर दो। लेकिन ये मजाक उड़ा रहा होता है, कहता है तुम सब कुछ छोटे मोटे मुझे मारना चाहते हो। ये आते हैं हमला करने के लिए, लेकिन वो उनके सर का सींग ही तोड़ डालता है। तो ये गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है तुमने तुमने हमारे सींग तोड़ दिए, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब ये अपना एक बहुत ही पावरफुल हमला, टॉर्नेडो वाला हमला होता है, घूम घूम कर आता है उसे मारने के लिए। लेकिन ये प्रिंस कुछ ज्यादा ही ताकतवर था, ये तो बस चिल्लाता है तो उसकी पूरी बॉडी ही गायब हो जाती है, मतलब बहुत ही पावरफुल प्रिंस है। अब सभी को मार देने के बाद हम देखते हैं कि इसके पास कलेक्शन होता है। ये बहुत सालों से मेहनत कर रहा है, लेकिन अभी तक सिर्फ दो ही जेड को हासिल कर पाया है और इसका मकसद अभी तक हमें क्लियर नहीं होता है कि आखिर ये क्यों इस ब्लड जेड को हासिल करना चाहता है। लेकिन अगर एक बार ये हासिल कर ले तो इसका प्लान कुछ बहुत ही ज्यादा बड़ा करने का है। इस तरफ हमें सेज को दिखाया जाता है जो कि चैन को ले जा रहा होता है। तभी उसे नीचे एक काफिला दिखता है जो कहीं जा रहा था। वो जाता है उस काफिले के ऊपर हमला कर देता है और किसी को भी नहीं छोड़ता है। लेकिन यहाँ ट्विस्ट होता है, यहाँ तो पर्पल होती है। वो कह रही होती है डार्क सेज तुमने इन्हें मार दिया, तुम्हें पता भी है तुमने कितनी बड़ी गलती की है, तुम बहुत ही रूथलेस पर्सन हो, लेकिन इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है तुम कितने ताकतवर हो या फिर डार्क डीमन हो, कुछ भी हो। आज तुम मेरे आइस प्रिजन से नहीं बचने वाले हो और तुम इस ठंड में मारे जाओगे जो मैं बनाऊंगी। वो अपने आइस प्रिजन का इस्तेमाल करती है और डार्क सेज पहुंच चुका होता है आइस प्रिजन के अंदर। अब पर्पल आ रही होती है, कह रही होती है डार्क सेज तुम अपने दोनों हाथ तोड़ लो।
साथ ही साथ गॉड डिवोरिंग टेक्निक को भी मेरे हवाले कर दो, इसके अलावा गू चैन शाह को रिलीज़ कर दो और फिर मैं तुम्हें आइस प्रिजन से बाहर निकाल दूँगी। अब डार्क सेज को भी ये बात पता चल चुकी होती है कि ये नाइनटीन्थ प्रिंस है, क्योंकि नाइनटीन्थ प्रिंस के बारे में सब कोई जानता है कि बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ और कमज़ोर इंसान है। और इधर चेन को चिंता हो रही थी कि अब मेरा क्या होगा, अब तो ये मेरी असली आइडेंटिटी के बारे में जान गया है और चेन चाह कर भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, क्योंकि अगर ये चाह ले तो चेन और पर्पल को दोनों एक साथ खत्म कर सकता है। तो गाइज़ आपको क्या लगता है, क्या ये दोनों को एक साथ खत्म कर देगा या फिर चेन का पाला बहुत बड़े दुश्मन से पड़ चुका है? अब क्या होने वाला है इसके बाद ये तो आपको अगले एपिसोड में ही पता चलेगा। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, अगर कभी भी ऐसा लगे कि आज वीडियो नहीं आया है या फिर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो प्लेलिस्ट से ही जाकर देख लो, या फिर आराम से बैठो और प्लेलिस्ट से ही पूरा देखो दंदना के, ठीक है।